प्लेट के इंपोर्टंट इंपोर्टंट चीज़ों को सब्सक्तेंगों मैं में नोट्स क्यों आगीएग्या तो किर्पया करके पैण कि विद्ध पर व कि कि हम ने देखा कि हमारे श्रीर में एक खाना के खाना थाए ठीक ऑॉक्सीजन ओती है करने अट्सटाइब धया ह्याइँ हार्मून ओते हैं हार्मून ओके एंजाईम होते हैं तरहे हिते हैं अम्ल कई आपनुम होते हैं इन सब चीजों को कि एक जरुरद पढ़ती है एक जगा से डूसरे जरे जाने की जरुरत पढ़ती ही है रिगे है एक जगे से दूसरे जगे पहुंचने की ज़रूरत पढ़ती है for example, जैसे खाना खाना जब पच जाता है खाना डाइजेस्ट हो जाता है तो कहां डाइजेस्ट हो जाता है हमारे पेट में हमारे small intestine में जिसने के थी छोटी आठ कहां चला जाता है खाना जोटी हां से जो फोटे छोटे-छोटे structure होते जने हम unfoot इह खाने को या और खाने को एबजार कर लेती है डेलद को दे मड़ देती है या इते जो राट जू रमारे आधा जो हमारा ब्लेड होता है भगवान ने उसे इस अ ठीक है ठीक है यह यह हो नहीं क्या स влиकेर ही ग़िसरों अनको बलॉक मारूं यहां पागल समझ रहे हैं, जो भी आपस नहीं कुछ कहें, उनको बलॉक मारूं लेकिन मतलब देखके, सब को मत्मझ मार देना जो जदा दूसरे से कर रहा हो ना केल थो उनको चेताब देतों कि बूसरे से बात ना करे वरना ब्लॉग और इंको ब्लॉग करनेजे तो इन सब की जरूरत किसको पढ़ती है सेहल को पढ़ती है कोशिका को पढ़ती है खाने की oxygen की हार्मोन्स की, एंजाइम्स की, जबकि बनता क्या है, कार्मन डियॉक्साइड बगेरा, और जैसे यूडिया, यूरील, ये सब चीजे बनती है, बनती है, बनती है, तो इनको बहार निका देगी, जो पड़ती है, तो भगवान ने एक चीज सोची, कि मैं ऐसी चीज देता हू जिसमें ये सब चीजे घुल जाएं, और वो पूरे शरीर में पहुच जाएगा, उसने बना दिया, उसने क्या बना दिया, हमारा रुधिर नाम की चीज बना दिया, कि मैं ये चीज सब में पहुचा देगी, खाने को, ऑक्सिजन को, कार्मन डियोक्साइड को लेकर बहार निकल जाएगी, सारे कामी ब्लड कर लेगा, बोले अच्छा ब्लड आगे मेरे पास, भगवान में ब्लड बना दिया, ब्लेड अट दिया, बोले यार अम मैं इसको डालू कैसी, इसको मैं ऐसे डाल दू इसके शरीर में कि हार्ट है, हार्ट से जिसे पानी नहीं होता, जिस इस जगे हमें पहुचा आना हुआ उपन आजाया, टो उसके पास दो तरीफी का सिस्टम घंटी का सिस्टम हतोता बाल you oli student और जो था अब relevant we are !! बोपन सब्सक्राइब ब्लेड पहुंचता है उसको बोलते परी संचलान क्या बोलते परी संचलान संपूलेशन ऐसे ऐसे घुमना फिक है ओपन माने खुला हुआ ओपन में क्या हुआ कि यह है हमारा हट मतलब हमार नहीं यह किसी प्रणी का हट है जैसे कि मकडी मकडी हो गई स्पाइडर कहलो या या कहलो जो आपके इनसेक्ट होते हैं हीट होते हैं किडे होते हैं इनका हट हुआ हाट से ब्लड के अंदर ऑक्सिजन आई और हर्ट ने उस सब्सक्राइब होते हैं यहां पर अपने नाम क्या देदिया हीमो जहां पर जो जड़े होती है यहां पर ब्लड आके खटा हो गया और उस इत्थान को अपने नाम क्या देदिया हीमो कोई क्या नाम देदिया हीमो कोई अब यहां से ब्लड क्या करेगा यहां से ब्लड इन सेल के अंदर अपने आप चला जाएगा इन टीशू के अंदर अपने आप चला जाएगा किस प्रोसेस के दौरा किस प्रोसेस के दौरा डिशूजन तो यह जो के टोटें इन से टोटे इनका शरीर होता है बहुत चोटा, इनकी गोड़ी होती है बहुत ही स्मॉल छोटी होती है, तो इन में क्या होता है? प्वास से शे मिनट में जो रखते है वो पूरे शरीर में बुह जाता है. मतलब हर एक सेल तर पहुंच जाता है. ठीज़े, पहला तरीका उसके पास ये आ तो इसने देखा कि अगर यह वाला सिस्टम लगाता था निश्विजन का तो भाईया हाट से और हमारे पैर के क्या नामें अंगूठे तर और हमारी सिर के उपर उगलियों के अगूठे तर पहुंचने मों से कही दिल लगते थे बतला उसे बहुत समय लगता था बगवांजी दो भाईया यह सिस्टम काम नहीं करेगा उन्होंने क्या कर दिया इसको ओपन की जगह अमारे उन्दर गौह सा सिस्टम डाल दिया अँन्होंने कि लोगति सिस्टम तो बहुता है जो आपका रफ्त होता है वो कभी भी वी या तो वींस में ने रहेगा जैसे आप शिराएं पूरे हो देने चोटी चोटी ऊती एंचने फीर बेशेश होती है जिने विलड टेंज हमाया जाता है विलड वेशी ओती है नाहीं पूरे दिर बात दबहर पढ़ोगे अर तीसरी ओते एंचने के शी नाहीं अभगमान में ये system बनाया रखा कि रग्त हमेसा इन तीनों में रहेगा, इन तीनों को छोड़के नहीं जाएगा, wheels में रहेगा, arteries में रहेगा, या capillaries में रहेगा, और ये capillaries ही कोई छीज होती है जो कहां सतकर पहुंचे रहे हूथी है, कि टिशू तक पहुंची होगी है सेल तक पहुंची होगी है मतलब यह इतनी फाइन पतली होती है कि यह टिशू जो हमारे वृता होते हैं तो इनका पेनेटरेशन होता है तो close ने क्या हुया उन्होंने उन्होंने कहेंगे कि थीक है क्लोज सर्कुलेटरी सिस्टम है कि ब्लड इन तीनों चीज़ों से कभी भी भाग नहीं इतलेगा मतलब उन्होंने हर्ट से ब्लेड को पहुंचाने के लिए तीन छोकी-छोकी पायत के इंतिजाम कर दिया वींस आर्टेज और कैतलेगी तमने इस को पढ़ेंगे तब हम इसकी बाग करेंगे अब इतना समझ रहेंगे कि जो हम यूमन्स के लिए इंसानों के लिए जो हमारा परीशंचलान तंत्र उखा है वोता है डबल किलोज सर्कुलेटरी सिस्टम मतलब दो बार हट से पास हमारा रत होता है ठीक है यह सर्कुलेटरी स स्थ्थम के बारें समझमा हुब यह घ्याये जो काली सथान होता था उस कमोटों क्या होक ही मैं हमारे अंदर दो रहे से हमारे अंदर हमारे सिस्टम के बात करो माना परी संचरन तंत्र की तो इसी दो तरीके से मिलके बनता है एक तो यह ब्लेड को सर्कुलेट करता है रक्त को और एक बूसरी चीज जो सर्कुलेट होती है जिसे कहते हैं लिंफ क्या कहते हैं लिंफ या लसी का ठीक है इसके बारे हम बाद में बाद करेंगे पहले हमारे पास क्या जाता है बिलेड सर्कुलेटरी सिस्टम जो हमारे सरीर में आना जाना होता है टिसका लग्स का पीला लसी का बोलते हैं अब अब किसकी बात करेंगे व्यां विल्यम हार्वे विल्यम हार्वे नाम के व्यक्ति ने सब्सक्राइब एक तो इसको पहुचाना है रात पूरे सरीय में पहुचाना है तो कोई पंप करने के लिए चाहिए तो नहीं क्या दे दिया हार्ट दे दिया हमारा हिर्दय दे दिया और तीसरी चीज़ उन्हें तो छिर्दय यसे रट जो जाएगा किनी पाइप के दू जाएगा तो नहीं तीसरी चीज़ का देदी बिलेड वैसल्स क्या देदी भीया बिलेड वैसल्स यह रट वहिफिन्य रट वहिन्य पळड़िय लींदा संस्में नं रख वाहिन्य विलियम हारवे ने खोज़ा तीन क प्रचिन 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 उसके बारे से उच्छिन आएगा तो थोड़ा सा सही से समझेगा कि ग्रट एक्षर में हमारा रख्त होता क्या-क्या थीक है जो हमारा रख्त है ब्लड या रक्त बोल दो या इसे रुधिल भूल दो उन्य वी भूणते अ पहली बात यह चीजह को कि बनेट करता है क्या थिए क्योंकि यह विशका से एक जगे से दूसरी जगे बहता है प्लाज्मा जो ब्लेड का लगवग 50-55% हिस्सा होता है हमारा जो रखते हैं वो दो चीज़ों से निलके बनाए जैसे हम फ्लिड करेक्टिव टीशू भी कह सकते हैं ब्लेड को कि देखो जो क्यों तो निलके निलके रूप में होता है डो चीज़ों उसके बनाए ऐना ओर एक इसके अंदर पाई जाते हैं य ह ब्लड इस को प्लाजमा वीचिग और ने बाई प्लेट लेक्स तो फंपोनेट ऑपे प्लास्म जो लगबग 25 परसेंट होता है और इसमें भी ज्यादा इसता किसका होता है अर्बीसी का तो हमारे ब्लेड सेल्स में इन तीनों में सबसे ज्यादा भी कौन सी पाई जाती है आर वी सी पाई जाती है यह कितना नहीं होता वो समझ देखो हमारी बॉडी का हमारी सरीफ में इसका 7% 7% वजन के बराबर 7% वजन के बराबर ठीक है अगर रोस्ट देखोगी कि उसब कितना लीटर होता है तो चार से पांच लीटर और पूरसों में थोड़ा सा एवरेज जादा होता है या 5.5 या 5.6 लीटर ब्रेड का जो pH होता है वो होता है 7.4 ब्रेड की जो डेंसिटी होती है वो लगवत पानी के बराबर होती है 1060 किलोग्राम पर मीटर क्यों मेरी बात समझ रहे हैं हमारे शरीक के 7% के बराबर जितना भी आपका वज़न है ठीक है चार से पांच महिलाओं में औस निकाला होगे 5.5 और 4.5 लीटर इस इतना मिलता है महिला के अंदर 4.5 लीटर पूर्सों कि अंदर 5.5 लीटर ऑस्तन मिलता है पी एच कितना होता है 7.4 डेंसिटी कितनी होती है एक हजार साथ केजी पर मेंटर क्यों यहां तो कोई दिक्कत बताइए यहां तो कोई दिक्कत ठीक है अब बात करते हैं यह तो होगा इसके बारे में छोटी मुटी इंफोर्डेशन ब्ल इसे प्लाजमा की है इसे में प्लाजमा के आग्कों सबरी रहेते हैं तो हही से घृटे है het इसकी बात करेंगे प्लाजमा की किश की बात करेंगे प्लाजमा कि होता क्या तो देंको फल्ड है इसका किस से बना है और 92 परसेंट पाया जाता है तो 90 से 92 परसेंट वाटर या जल लगबग 7 परसेंट पाया जाते इसमें प्रोटीन प्रोटीन कैसे जैसे एलगूमिन होता है जो हार्मोंस यह हार्मोंस वगरा को बाइंड करके चलता है फैट को माइंड करके चलता है तो अमीरो एसल जो होते हैं वह भी किसी से चपकते प्रोटीन चलता है जो ब्लड का ऑस्मोटिक प्रेशर होता है ब्लड के परासरन दाव ऑस्मोटिक प्रेशर इसके लिए भी जुम्मिर आ रहे हैं जब ब्लड मतलब जो प्लास्मा के अंदर जो आदान प्रदान होता है उसका कारण भी क्या है एल्वुमिन नाम का प्रोटीन फिक्स हो लिजी हार्मों स्थे टैमीन एसे डैसे वगएरा को अपने साथ बांद कर चलता है इसी के साथ बंद कर एक जबह से दूसरे जगे जैसे यह एल्वुमिन बंता है लिवर में और हार्मों कहीं से बन रहा है इसके साथ बंद कर चलते है और यह जगे से बहुंच जाते हैं एल्वुमिन का होगिया ठीक है वाटर को भी यह ही अकुमन ठीक है नेक्स्ट जो वाटर पाया जाता है खरेदे के अंदर बाश्म बीट पाया जाता है दूसरा एक और प्रोटीन होता है यह बनाता है antibody क्या बनाता है antibody antibody जो जब आपके अंदर infection हो जाता है तो इनफेक्शन से जो लड़ती है antibody जिसका इसका जो antibody होते हैं को immunoglobin भी बोलते है क्या होते है immunoglobin इसमें albumin होता है immunoglobin होता है सासाथ thyroxine F2 halmons वगेरा को भी लेके चलता है ठीक है सासा यह जो प्लास्मा होता है इसमें दो protein और पायं जाते हैं जिसे प्रो अपाया जाता है प्लो थ्रोम इन और फाइब्री नोजें फैक्रो नोजें फै नोजें नोजें इक तो इसलिए ब्लेड में पाया जाता है नो ब्लड क्लॉट्ट ना बने इसलिए ब्लेड में पाया जाता है दो इता है यह एंटी प्रोथ ओंबिन होता है अगी प्रोथ्मविन का बोधी तो यह क्या होता है रगघ का ठका अंदर जबने से रोग देता है एक यह प्रोटीन होते है प्रोटीन में मुख्ये प्लाजमा प्लाजमा चलता है प्लाजमा में भी गुली वहती है यह मैं आपको बता चुपा हूं जो मैंने इकरेशन सिस्टम पड़ाया था चुछिए लएक प्लाजमा की बाद हमना अतलय क्या जाती है वह ब्लड सेल्स सब्कुर्ण में भी ग्याहती है वी मतलड को ने मिकाल लेते हैं एंटी कउग्यूलेंट फैक्टर्स को निकाल लेते हैं मतलब यही फैब्डीनोजीं और प्रोथ्रोम निचंग लेते हैं यहीं class ऑन्ट्रोंबिंग और अंट फाइप लिखरांब फाइब्री नॉज इनको निकाल लेते तो जो बचता है। बागी जो तीनों से जब आपके काम जाओ कि आपके किसको देदेना टो नियाँ सेके निया और पर आती है और बी दो जो जाती है जय से इसको बोलते है इसका E-R-P-H-R-O, Erythrocytes, क्या बोलते हैं? Erythrocytes, इसको बोलते हैं Leukocytes, इनको क्या बोलते हैं? इनको क्या बोलते हैं? इनको क्या बोलते हैं? इनको क्या बोलते हैं तो इसको आपको बात बहुता चलेगा, इसमें थ्रम भी बनता है? तो यहां से आप याद हो जाएंगे कि क्लेट, एक दूसरी को बोलते हैं तो थ्रम भी बनता है, तो यहां से आप याद हो जाएंगे कि प्लेट लगा देते हैं तो थ्रम भी बनता है, तो यहां से आप याद हो जाएंगे कि थ्रम भी बनता है, तो यहां से आप याद हो देखो अगर नंबर की बाद करो संख्या किसकी ज्यादा होती है लगबत 45% में है ना 44.99% तो यही होती है सबसे ज़्यादा चला तो सबसे जादा कि तो आप इसको चाहें तोआप इसके लिए सम्ख术 य舞 alta और थे प्रूब्स में ज़्यादा होती है जो पुरूस होते हैं पूसों में ज़्यादा होती है और महिलाओं में होती है कम पुरूसों में ज़्यादा होती है 4.2 से लेके 4.7 से लेके 6.1 million per millimeter cube मतलब 47,005 से 61,005 तो आप इसको कैसे याद कर सकते हो 40-50 लाग लगब RBC पर मिलीमेटर क्यूब ऑफ ब्रड में पाई जाती है ठीक है ब्रड की 1 मिलीमेटर क्यूब वोल्यूम में कितनी RBC पाई जाती है लगब 40-50 लाग महिलाओं में थोड़ी कम होती है 42-45 लाग दौनों को मिलाकर क्या कह देते हैं कि इसका एवरेज लगब इतना आया है जो लिकोसाइड होती है यह होती है 4000 से लेकर 11000 चार हजार से लेकर 11000 पर मिलीमिल्टर क्यूब जो यह WBC हमारे सरीर में पाई जाती है जो प्लेट लेट्स पाई जाती है सबसे बड़ी होती है प्लेट्स साइज में यह सबसे बड़ी होती है प्लेट्स का जो साइज होता है इसके सेल का साइज सबसे बड़ा होता है अगर साइज में बात करें तो साइज के हुपार लें यह सबसे बड़ा होता है यह सेकंड नमबर पर होता है और यह ठर्ड नमबर पर होती है यह सबसे बड़ी सेकंड और ठर्ड नमबर पर अगर किसकी बाद करें आकार की बात करें तो सबसे बड़ी कौन से होती है प्लेक्लेस प्लेक् propose ऑ फिर आपकी अर्थ्रो साइट यह ए सब्सक्राइब साइज में नमबर में आगे बढ़ते हैं आगे देखते कहां बनती है कैसे कैसे बनती है और क्या क्या होता है इसका नुक्लियस होता है देखो आर्बीसी में कोई केंद्रक नहीं होता हम इसके सेल में नुक्लियस भी पाया जाता है जबकि जो होते हम लोग हमें इसमें कोई नुक्लियस नहीं पाया जाता है कोई केंद्रक नहीं पाया जाता है अब कुशन आता कि आर्बीसी में क्यों नहीं होता है तो देखो आर्बीसी का जो काम है वो है ऑक्सिजन को ले जाना किसकी मदस से हीमघ्लोबिन की मदस तो इसके अंदर ज्यादा हीमघ्लोबिन हो सके इसलिए ना प्रस अंदर डिने भी ना जाता है और गोलजी क्यों यह साथ की है रेट क्लरर की इसी रेट कलर की वजह से हमोगोगीन की वजह से रग कैसा होता है रैड होता है ठीक है? इन ये कई ठीक है इनका कोई भी रग? नहीं होता हु कोई रग? लेख सकता हूं नहीं होता है से यह बहुति Hnt प्रेख क्लररियस चे 거죠 कि इसको अपनी इंफोर्मेशन सेव करने की जुरूब पढ़ती है कि मैंने किस तरीके से मारा वो किटानों मुझे जद्दवार आफर करेगा तो मेंने डवी इस इंफोर्मेशन के इस्तेमाल करके उसको पहले ही अपना काम करने से पहले ही माहने की कोशिस करेंगी इनकी जो कोशिक होती है उसका उसकी आकृती कैसी होती है शेव आकृती क हैं धुज व지लों चुछ वाइं योगें दौन तरह से पाइं को कि mentis today और बीवी इसे हैं। उत्व को दुखेथी ज्यून के बाइं आधिक तरह से गुछ ग॥ी एचामी टीन हणिए कि की जिफिए पोछने उतिए यह पानलोग शाहओ होती गालिया वाराइप्ति पनी कहां प्रवेसं कि इसको ''बैंटि कर सकतreet कर देगी इस तरीके क्या है यह जो WBCुह की वह प्रवसेट बिंज कर सकती है क्यों कोःता है миयाना वॉट्लत कर सकता है बंती कहां पर लात और वीचंग है ज्सक्द बच्चा मात रख में होता है फीटस होता है गड़ में बच्चा होता है थी के गड़ग में तो RBC बनती है लिवर वे इस्प्लीन नान के ओर्गन में लिवर वे इस्प्लीन में ठीक है जब अच्छा पैदा हो जाता है उसके बाद में बनने सुरू हो जाती है बॉन मेरों में बनने सुरू होता है अस्थी मज्जा में कहा बनने सुरू हो जाती है अस्थी मज्जा ठीक इसके लाबा लिंफ लसी का पढ़ा हुआ जहां लिंफ वैसा इखटे हो जाती है हमारी बगल में हमारी गर्दन में तो लिंफ नोर्स जो होती है वहां भी यह बंती है बोर रेरों भी बनती है थाइबस गलेंड में भी बनती है लिंफ नोर्स में भी बनती है इस प्रीन में भी डाल मिर्य बनती और प्लेट लेस्ट भी